हेलो दोस्तों, आज की अपने इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मौलिक अधिकार के बारे में। मौलिक अधिकार से रिलेटेड क्वेश्चन मैं आपको यहाँ बताऊंगी, आपके एग्ज़ाम में जो पूछे जाते हैं इसके बारे में पढ़ेंगे हम। चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। वर्तमान में भारतीय संविधान द्वारा कितने मौलिक अधिकारों को मान्यता दी गई है? तो ये छः मौलिक अधिकारों को मान्यता दी गई है। पहला है आपका समानता का अधिकार, जो कि आपका आर्टिकल चौदह से अठारह में है। स्वतंत्रता का अधिकार यह आपका आर्टिकल नाइनटीन से ट्वेंटी टू में है। और तीसरा है आपका शोषण के खिलाफ अधिकार, ये आर्टिकल twenty three to twenty four है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ये आपका आर्टिकल twenty five to twenty eight है। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार, ये आपका आर्टिकल twenty nine to thirty है। और लास्ट है आपका संवैधानिक उपचार का अधिकार, ये आपका आर्टिकल थर्टी टू है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, कौन सा प्रकरण मौलिक अधिकारों से संबंधित है? सो गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य नाइनटीन सिक्सटी सेवन, इसने ये एक समिति थी। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों को भारत के संविधान में डैश में निर्दिष्ट किया गया है। तो ये आपके मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि मौलिक अधिकारों को किस भाग में रखा गया है, तो ये भाग तीन में रखे गए हैं। भारत के संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार निहित है। अनुच्छेद मैंने आपको बताया बारह से पैंतीस। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भारत में मौलिक अधिकारों के पिता के रूप में जाना जाता है। भारत ने अमेरिकी संविधान से मौलिक अधिकारों की अवधारणा को अपनाया था और मौलिक अधिकार न्याय संगत है। सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों को मौलिक अधिकारों का संरक्षण माना जाता है और आपके मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से लिए गए थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मौलिक अधिकारों में शामिल नहीं है कौन सा? तो वह है संपत्ति का अधिकार। ये पहले मौलिक अधिकार था, बट फोर्टी फोर अमेंडमेंट में नाइनटीन सेवेंटी एट में वो जब हमारे प्रधानमंत्री थे श्री मोरारजी देसाई, उनके नेतृत्व वाली पार्टी जनता पार्टी सरकार ने इसे कानूनी अधिकार में बदल दिया था। ये हुआ था आपका आर्टिकल तीन सौ एक के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से उद्धृत किया गया है? सो, मैंने अभी आपको बताया ये यूएसए से लिए हमने, और भी बहुत सारी चीज़ें ली हैं हमने अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से। तो देखिए मौलिक अधिकार लिए हैं न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक समीक्षा, राष्ट्रपति का महाभियोग, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाना और उप अध्यक्ष का पद, ये सब हमने अमेरिका के संविधान से लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है, तो वह है संवैधानिक उपचार का अधिकार, जो कि आपका आर्टिकल 32 है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा भारतीय संविधान के हृदय और आत्मा के रूप में वर्णित किया गया है। आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भारतीय संविधान में हृदय और आत्मा किस आर्टिकल को बोलते हैं, तो आपको याद रखना है ये बोला जाता है संवैधानिक उपचार का अधिकार। आर्टिकल पूछे तो थर्टी टू, थर्टी टू में पांच रिट है जो हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा करता है। उसमें पांच रिट है: बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेध, उत्प्रेषण और अधिकार परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत नागरिकों को मौलिक अधिकार दिए गए हैं? तो वो जैसे कि मैंने आपको बताया आर्टिकल ट्वेल्व से थर्टी फाइव। मौलिक अधिकारों के प्रस्ताव को कांग्रेस ने किस सत्र में अपनाया था? तो ये अपनाए थे उन्होंने कराची सत्र में 1931 में, और इसकी अध्यक्षता सरदार पटेल ने की थी। मौलिक अधिकारों के भाग के रूप में भारत का संविधान निम्नलिखित के अधिकार का आश्वासन देता है, तो वह समानता। समानता का अधिकार अनुच्छेद 14 से अनुच्छेद 18 तक उल्लेखित है। तो देखिए आर्टिकल 14 कानून के समक्ष समानता दिखाता है। आर्टिकल 15 धर्म, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव का निषेध करता है। आर्टिकल 16 सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता। आर्टिकल 17 अस्पृश्यता का उन्मूलन यानी अस्पृश्यता का निषेध करता है। आर्टिकल 18 आपका उपाधियों का अंत करता है, सिर्फ सैन्य और शैक्षिक को छोड़कर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए किसको विशेष जिम्मेदारी प्रदान करता है? तो यह है सुप्रीम कोर्ट। भारत के संविधान के अनुच्छेद 32 के प्रावधानों के तहत देश का कोई भी व्यक्ति सीधे सुप्रीम कोर्ट में मौलिक अधिकारों के उल्लंघन का विषय उठा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार किसे है? तो ये है संसद को। भारतीय संविधान द्वारा भारत के नागरिकों को प्रदत्त मौलिक अधिकारों को केवल किसके द्वारा निलंबित किया जा सकता है? तो वो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा। देश में जब राष्ट्रीय आपातकाल लगेगा उस टाइम पे नागरिकों को मौलिक अधिकारों से वंचित किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकारों की सही विशेषता है? तो वो ये है कि ये न्याय संगत है। कौन मौलिक अधिकारों पर उचित प्रतिबंध लगा सकता है? तो वह है संसद। संपत्ति के अधिकार को किसके द्वारा मौलिक अधिकारों से संवैधानिक अधिकारों का दर्जा दिया गया था? तो ये हुआ था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में। संपत्ति का अधिकार एक संवैधानिक अधिकार है, इसे अनुच्छेद 301 के तहत एक संवैधानिक अधिकार बनाया गया था।
मौलिक अधिकारों का कौन सा प्रावधान बच्चों के शोषण से सीधे संबंधित है? तो वो आपका आर्टिकल 24। हमारा आर्टिकल 24 कहता है कि यह किसी भी कारखाने, खदान तथा अन्य खतरनाक गतिविधियों जैसे निर्माण कार्य या रेलवे में 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों के रोजगार पर प्रतिबंध लगाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद घोषित करता है कि मौलिक अधिकारों के साथ असंगत सभी कानून शून्य और व्यर्थ होंगे? सो ये करता है आर्टिकल 13। आपातकाल के समय मूल अधिकारों के स्थगन का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये लिया था जर्मनी से, जर्मनी का वाइमर संविधान है उससे लिया था। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों के स्वतंत्रता के अंतर्गत नहीं है? सो है आर्टिकल 18। और आपका आर्टिकल 19 से 22 भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों की स्वतंत्रता के अंतर्गत आता है। आ, इसमें निहित है। देखिए आर्टिकल 19 में है आपका स्वतंत्रता के बारे में छह अधिकारों का संरक्षण, जैसे भाषण और अभिव्यक्ति, सभा, संगति, आंदोलन, रहने का स्थान और व्यवसाय। और आपका आर्टिकल 20 बताता है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। आर्टिकल 21 जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का संरक्षण। आर्टिकल 21 ए प्राथमिक शिक्षा का अधिकार और आर्टिकल 22 गिरफ्तारी और कुछ मामलों में हिरासत में लिए जाने के खिलाफ संरक्षण। भारतीय संविधान का भाग फोर्थ किससे संबंधित है? सो भारतीय संविधान के भाग फोर में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत दिखाए गए हैं। निर्देशक सिद्धांतों को निम्न अनुसार वर्गीकृत किया जाता है, जैसे आर्थिक और सामाजिक, राजनीतिक और प्रशासनिक, न्याय और कानूनी, पर्यावरण, स्मारकों की सुरक्षा और शांति और सुरक्षा। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में ग्राम पंचायतों के संगठन का वर्णन है? सो ये है आर्टिकल 40। मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान में कब किया गया? सो ये किया गया था 42 संविधान संशोधन में। मौलिक कर्तव्यों को निम्नलिखित में से किस संविधान से अवतरित किया गया है? तो वह है सोवियत संघ। भारत के अलावा जापान एकमात्र लोकतांत्रिक देश है जिसके संविधान में मौलिक कर्तव्य हैं। इन कर्तव्यों को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर शामिल किया गया था। केवल आठ मौलिक कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर आधारित थे, जबकि 42वें अमेंडमेंट में अधिनियम ने संविधान में 10 मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना किसमें शामिल है? सो ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में है। अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने में संदर्भित करता है। नीति के निर्देशक सिद्धांत बाध्यकारी नहीं है, इसलिए इन्हें न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है।
निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम ने भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा? तो संविधान 42 संशोधन अधिनियम 1976 में अमेंडमेंट लाया गया था। इसमें 42 संशोधन अधिनियम 1976 संविधान का अब तक का सबसे व्यापक संशोधन है, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जाना जाता है। राज्य को भारत के संविधान के अनुच्छेद डैश के तहत राष्ट्रीय महत्व के हर स्मारक, स्थान और वस्तु की रक्षा के लिए बाध्य किया जा सकता है। सो वो है आर्टिकल 49। अनुच्छेद 49 भारतीय संविधान के भाग 4 यानी अनुच्छेद 36 से 51 के अंतर्गत आता है। यह आयरलैंड के संविधान से अभिग्रहित किया गया था, जिसने इसे स्पेन संविधान से अभिग्रहित किया था। कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट देखते हैं। राज्य के नीति निर्देशक तत्व के तहत अन्य महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, जैसे आर्टिकल 37, यह किसी भी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं होगा। आर्टिकल 40, राज्य ग्राम पंचायतों को व्यवस्थित करने के लिए कदम उठाएगा। आर्टिकल 44, समान नागरिक संहिता। आर्टिकल 48, कृषि और पशुपालन का संगठन। आर्टिकल 50, न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक किया जाएगा। आर्टिकल 51, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन अब है हमारा, भारत में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो ये भी राज्य नीति का एक निर्देशक सिद्धांत है। आर्टिकल 50 कार्यपालिका से न्यायपालिका के पृथक्करण को निर्धारित करता है। सातवीं अनुसूची, सातवीं अनुसूची संघ और राज्य के बीच विधायी शक्तियों का पृथक्करण से संबंधित है। सातवीं अनुसूची में संघ और राज्य के विषयों को विभाजित किया गया है जिस पर वे कानून बना सकते हैं। इसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची शामिल है।